नमस्कार किसान साथियों, मैं अमर कुमार पटेल आपका Agri K.N चैनल में स्वागत करता हूं। आज किसान साथियों, हमने फिर एक नई मक्के की वैरायटी के बारे में जानकारी देंगे, जो कि एक हाइब्रिड मक्के की जानकारी देंगे। किसान साथियों, चलिए किसान साथियों, हम इस कम, इसके कंपनी के बारे में बात करेंगे। तो इसके कंपनी का नाम है नेशनल सीड किसान साथियों, और इसके वैरायटी के बारे में जैसे बात करेंगे तो इसके वैरायटी का नाम है इक्यानवे चालीस, और यह एक हाइब्रिड मक्का है जिसे हम संकर प्रजाति के नाम से भी जानते हैं। यह सिंगल क्रॉस मक्के की वैरायटी है किसान साथियों। जैसे इसके फसल की अवधि के बारे में बात करेंगे किसान साथियों तो 110 से 105 दिनों की इसकी फसल की अवधि होती है। किसान साथियों, यह खरीफ में और रबी में 125 से 130 दिनों में यह पककर तैयार होता है। और किसान साथियों, इसके मक्के में दानों की संख्या के बारे में बात करेंगे तो 1000 दाने प्रति मक्कों में होते हैं। और इसके मक्के की वजन के बारे में बात करेंगे तो 400 ग्राम से 430 ग्राम का एक मक्का का वजन होता है। और किसान साथियों, इसे हार्वेस्टिंग करने में बहुत ही आसानी होती है। और इसके पौधे की ऊंचाई के बारे में जैसे बात करेंगे तो 170 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर की इसके पौधे की ऊंचाई होती है। और किसान साथियों, इसके फल की लंबाई के बारे में जैसे बात करेंगे तो चौदह से चौबीस सेंटीमीटर से छब्बीस सेंटीमीटर की इसके फल की लंबाई होती है। और किसान साथियों, इसके फल की चौड़ाई के बारे में बात करेंगे तो इसका चौदह सेंटीमीटर से पंद्रह सेंटीमीटर की इसके फल की चौड़ाई होती है। और इसके बीज दर के बारे में बात करेंगे मेरे मेरे प्यारे किसान भाइयों तो बीज दर प्रति एकड़ छः के जी के दर से लगता है, छः से सात के जी प्रति एकड़ के हिसाब से लगता है। और किसान साथियों, इसके हम आगे में जैसे बात कर ले उत्पादन के बारे में तो उत्पादन प्रति एकड़ के हिसाब से अट्ठाईस क्विंटल से पैंतीस क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका उत्पादन हुआ है। यह नेशनल सीड्स का एन के इक्यावन चालीस मक्के की वैरायटी है। बहुत ही शानदार वैरायटी है किसान साथियों, इस वैरायटी का आप प्रयोग कर सकते हैं। हम आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद मेरे प्यारे किसान साथियों।